आइए हम लोग जैव प्रक्रम का जो हमारे सेशंस चल रहे हैं इसको आगे बढ़ाते हैं और जीव विज्ञान का जो हमारा सेशन चल रहा है जिसमें हम लोग पढ़ रहे हैं कि श्वसन कैसे होता है, श्वसन कैसे विभिन्न टाइप का होता है, ये चीज हम समझ रहे हैं। आज का जो हम लोग सेशन कर रहे हैं उसमें हम लोग श्वसन के बारे में थोड़ी सी और जानकारी लेने जा रहे हैं। हमने अपने दो जो हमारे श्वसन के सेशंस हो चुके हैं उसमें हमने समझा कैसे श्वसन विभिन्न प्रकार के होते हैं, ऑक्सीजन की उपस्थिति, ऑक्सीजन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, ये हम लोग पढ़ चुके हैं। उनके अलग-अलग नाम होते हैं, एरोबिक Respiration कहलाता है, एनएरोबिक Respiration कहलाता है। और कैसे इस जो हमारा श्वसन की जो ये क्रिया होती है और उसमें अगर ऑक्सीजन की कमी होती है तभी हमारे शरीर में कुछ ऐसे एसिड बनते हैं, तो और वो कब बनते हैं, जब हम लोग बहुत ज़्यादा कुछ फिजिकल ऐसी एक्टिविटी करते हैं जिसमें ऑक्सीजन की हमारे बॉडी में कमी हो जाती है और इसलिए हमारे बॉडी में पेन होता है। तो अब आपको पता चल गया होगा, अगर बॉडी में पेन है हो सकता है हमारा प्रॉपर ऑक्सीजन हमारे बॉडी में नहीं जा रही। चलिए आज हम लोग और आगे बढ़ रहे हैं और आज जो हम लोग सीखने जा रहे हैं, डिस्कस करने जा रहे हैं, वो है कि जब ये प्लांट्स कैसे रेस्पायर करते हैं, प्लांट्स में कैसे हमारा श्वसन की क्रिया चलती है। तो हम जो मानते हैं, आपको याद होगा जब मैंने चैप्टर स्टार्ट करा था उसमें हमने जीव अजीव के बारे में बात करी थी और हम ये जानते हैं जो प्लांट्स हैं, जो हमारे पौधे हैं हमारे आसपास, वो क्या है, वो हम उनको जीव मानते हैं, वो लिविंग कैटेगरी में आते हैं। तो इसका मतलब है कि अगर वो उनमें जीवन है तो उनको जैसे वो खाना बना रहे हैं और वो अपने लिए भी पोषण ले रहे हैं और बाकी जितनी भी सृष्टि में लोग हैं जिनको पोषण की जरूरत है वो उन पर डिपेंडेंट है। तो इसका मतलब है जो पेड़ पौधे हैं वो भी एक Respiration का प्रोसेस करते होंगे। और ये हमें पता चल गया है कि जो श्वसन का प्रोसेस है ये खाली हमारा सांस लेना और निकालना नहीं है, यह एक हमारी तगड़ी एक केमिकल प्रोसेस हो रहा है जिससे एनर्जी मिल रही है। तो पादप भी अपना काम कर रहे हैं, पेड़ पौधे भी कितना काम कर रहे हैं, पूरा फोटोसिंथेसिस का इतना बड़ा काम कर रहे हैं, तो उनको भी एनर्जी चाहिए। उनको एनर्जी कहाँ से मिलती है?
वो हम देखते हैं। तो ये जो पौधे होते हैं इनको इनमें भी एक श्वसन की क्रिया चलती है और उसमें भी उनका जैसे हमारे शरीर में गैस का आदान प्रदान चलता है, ऐसे ही पादपों, ये जो पादप है या जो प्लांट्स है इनमें भी गैसों का आदान प्रदान चलता है। तो पौधों में गैस का आदान प्रदान कहाँ से होता है? जैसे हमने देखा हम मुंह से और अपनी नाक से हमारा ब्रीदिंग प्रोसेस चलता है। ये जो पौधे होते हैं इनमें होते हैं रंध्र छिद्र, स्टोमेटास, इनके द्वारा होता है। और कैसे, जैसे हमारा श्वसन की अभिक्रिया होती है वैसी इसमें पौधों में होता है। वो कार्बन डाइऑक्साइड अंदर लेते हैं और ऑक्सीजन बाहर निकालते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का आदान प्रदान चलता है और ये कोशिकाओं में या दूसरे बाहर वायु में जा सकते हैं। तो मीन्स जैसे हमारा कोशिकाओं में आदान प्रदान चल रहा है, ऐसी ही पौधों में भी इनका आदान प्रदान, जो गैसेस का आदान प्रदान चलता है। ये देखिए, जो हम अभी रंध्र छिद्र की बात कर रहे थे, ऐसे ये हमारे लीफ में ये ऐसे छोटे छोटे ये स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं और इनमें ये हम जानते हैं, जैसे वो हमें ये मालूम है स्टोमेटा क्या है, ये पानी का कंट्रोल करते हैं। जब पानी अंदर होता है वो खुल जाते हैं, फूल जाते हैं, और जब वो पानी अपने अंदर से नहीं निकालना चाहते, कोई उनका ऐसी ड्राई कंडीशंस होती है, तो वो क्या होते हैं, गार्ड सेल्स बंद हो जाते हैं और पानी बाहर नहीं जाने देते। तो जैसे ये पानी का ये कंट्रोल करते हैं, ऐसे ही ये गैसेस का भी आदान प्रदान जो चलता है वो स्टोमेटा या हम कहें रंध्र छिद्र के द्वारा चलता है। यहाँ देखिए ये, तो यहाँ जो है ये हमारे गार्ड सेल्स हैं और इनमें से देखिए कैसे हमारा कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का आदान प्रदान चलता है। ठीक है, तो अब अगर हम पादपों का बात कर रहे हैं तो उसमें आप देखें जब फोटोसिंथेसिस में वो क्या कर रहे हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड अंदर ले रहे हैं, लेकिन जब उनका Respiration प्रोसेस हो रहा है तो वो ऑक्सीजन, तो ये एक प्रोसेस उनका कंटिन्यूस चलता है। तो जो अपना जब इनका जो Respiration प्रोसेस में जो कार्बन डाइऑक्साइड वो बाहर निकालते हैं, वो कार्बन डाइऑक्साइड फिर से वो अपने अंदर ले लेते हैं फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के लिए। तो इस टाइप से इनका लगातार गैसेस का आदान प्रदान चलता रहता है। अब ये जो हमारे पेड़ पौधे हैं, इनका आदान प्रदान दिन और रात्रि दोनों में चलता है। तो विसरण की दिशा पर्यावरणीय अवस्थाओं तथा पौधों की आवश्यकता पर निर्भर करती है कि उस समय क्या जरूरत है। जैसे दिन में उसको कार्बन डाइऑक्साइड की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, उसको फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस करना होता है, और रात में वो ही वो कम कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और उनका Respiration प्रोसेस काफी एक स्ट्रॉन्ग चलता है। तो ये हमारे क्या उस समय की कंडीशन है उस पर डिपेंड करता है कि वो कौन सी गैस ज्यादा अपने अंदर ले रहे हैं, एब्जॉर्ब कर रहे हैं, और कौन सी गैस का ज्यादा आदान प्रदान चल रहा है। अब ये जो हम इसमें देख रहे हैं कि रात्रि में जैसे अभी जैसा मैंने आपको बताया था फोटोसिंथेसिस की क्रिया नहीं होती है, तो कार्बन डाइऑक्साइड का जो निष्कासन होता है ही मुख्य आदान प्रदान क्रिया होती है। क्योंकि क्या मतलब इसका हुआ कि वो पहले जब वो कार्बन डाइऑक्साइड निकाल रहे हैं तो फोटोसिंथेसिस के लिए ले ले रहे हैं, लेकिन रात में उनका जो बाहर गैसेस निकल रही हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा निकाल रहे हैं। इसलिए अक्सर आपने सुना होगा बड़े लोग कहते हैं रात में पेड़ों के पास नहीं जाना चाहिए, वो इसीलिए क्योंकि वो बहुत वो भी उनका Respiration प्रोसेस चल रहा है, फोटोसिंथेसिस का नहीं चल रहा, तो उनके पास में हमें काफी कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बहुत ज्यादा मिलती है। और दिन में क्या होता है श्वसन के दौरान जो ये निकलती है इनकी कार्बन डाइऑक्साइड वो हमारे प्रकाश संश्लेषण में प्रयुक्त हो जाती है। तो इसका अगर हम देखें तो इसका मतलब क्या हुआ, उनमें से कोई भी कार्बन डाइऑक्साइड दिन में बाहर नहीं आती है। तो इस समय प्रकाश संश्लेषण से प्राप्त ऑक्सीजन का निकलना ही उनका एक मुख्य कार्य होता है। अब हम देख रहे हैं जंतुओं में गैस का आदान प्रदान। तो जंतुओं में क्या होता है, पर्यावरण से वो क्या लेते हैं, ऑक्सीजन। एक बस प्लांट्स ही हैं जो कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, नहीं तो जनरली जितने और हमारे ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं वो ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं। तो जितने भी जंतु हैं उनमें ऑक्सीजन लेने और श्वसन की प्रक्रिया द्वारा जो ये कार्बन डाइऑक्साइड उनकी उत्पन्न होती है वो उसको निकालने के उनके विभिन्न अंग होते हैं। तो हर अपना यहाँ देखिए, चाहे कोई भी हमारा वो हो जंतु हो, उसका एक स्पेशल एक ऑर्गन होता है जिसके थ्रू इनका गैस एक्सचेंज प्रोसेस चलता है। अगर हम हैन का लें तो उसका लंग्स है, यहाँ पे स्पाइडर में भी लंग्स है, यहाँ पे अब आप ये कैटरपिलर जो ऐसे कीड़े आप देखते हैं इनमें स्पाइरिकल्स होते हैं।
मछली में गिल्स हैं। तो हम ये देख रहे हैं कि हर जो जंतु है उसका एक स्पेसिफाइड एक ऑर्गन है, एक हमारा जो पार्ट ऐसा है बॉडी का जो ये गैसेस का एक्सचेंज का प्रोसेस करता है। तो स्थलीय जीव जो होते हैं उनमें क्या होता है, अब देखिए आप तीन नाम देख रहे हैं, हम इनको फेफड़े भी कहते हैं, फुफ्फुस भी कहते हैं और लंग्स भी कहते हैं। तो आपके सामने तीनों में से कोई नाम आए आप समझ लीजिए हम रेस्पिरेटरी ऑर्गन की बात कर रहे हैं। और ये जो हमारे फेफड़ों से जो हमारा सांस लेने का है वो मनुष्य, हाथी, घोड़ा, कुत्ता, ऐसे जो बड़े हमारे एनिमल्स हैं वो सब में हमारे लंग्स प्रेजेंट है जिसके थ्रू गैस एक्सचेंज का प्रोसेस चलता है। और ये हमने ये मालूम है और बचपन से ये पढ़ा ही है कि जितने हमारे जो पानी के हैं हमारे जीव उनमें गिल्स होते हैं और इसके थ्रू उनका गैसों का आदान प्रदान होता है, अर्थात ये गिल्स के द्वारा उनका श्वसन क्रिया चलती है। अब जो हम देख रहे हैं जलीय जंतु में जो गैस का आदान प्रदान हो रहा है, तो इसमें हमने अभी पढ़ा कि ये गिल्स के थ्रू होता है और अभी हमने पिक्चर में भी देखा कैसे फिशेस के गिल्स होती हैं जिसके थ्रू इस इनका आदान प्रदान चलता है। तो ये जो जलीय जीव होते हैं ये श्वास लेने के लिए क्या करते हैं, जो जल में विलय ऑक्सीजन होती है, अब वो जल में है, ऑक्सीजन तो हमारी धरती पर है, तो जल के प्राणी कैसे ऑक्सीजन ले रहे हैं? ऑक्सीजन जो होती है वो पानी में घुल जाती है, तो जलीय जीव क्या लेते हैं, वो पानी लेते हैं। जब वो पानी अंदर लेते हैं उसमें जो घुली ऑक्सीजन होती है उसको उनके गिल्स अपने अंदर ले लेते हैं। तो इसलिए जलीय जीवों में गिल का विकास हुआ है, क्योंकि लंग्स तो हमारा क्या है, ये हमारा एक लैंड का कैरेक्टरिस्टिक है कि हवा आ रही है, लेकिन यहाँ पे जो ऑक्सीजन लेने का प्रोसेस है वो पानी से ऑक्सीजन खींचनी है, तो इसलिए उनमें गिल्स प्रेजेंट होते हैं। जल में विलय ऑक्सीजन की मात्रा वायु में उपस्थित ऑक्सीजन की मात्रा की तुलना में बहुत कम होती है। इसलिए क्या होता है, जीवों की जो श्वास दर होती है वो स्थलीय जीवों की अपेक्षा द्रुत होती है, कम होती है। तो यहाँ पर क्योंकि उनके पास एक कम ऑक्सीजन होती है लेने के लिए और उनका बॉडी उस कम ऑक्सीजन के लिए ही एडेप्टेड है और वो अपना जीवन चलाते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पिक्चर से दिखाया कैसे ये मछली क्या है, जल में रहने वाली है, वो अपना मुंह खोलती है और उसके अंदर वो अपना मुंह खोलती है और उसके अंदर क्या होता है, पानी चला जाता है। और ये पानी जब गिल से पास होता है तो गिल्स उस पानी में से ऑक्सीजन अपने अंदर ले लेती है।
और ये विलय ऑक्सीजन ब्लड में मिक्स हो जाती है और ब्लड चारों तरफ उनके जब जाता है उससे पूरे बॉडी में ऑक्सीजन की सप्लाई हो जाती है। तो अब आपको समझ में आया जलीय जंतु कैसे ऑक्सीजन लेते हैं, पानी के माध्यम से, पानी में मिली और जब वो पानी उनके गिल से पास होता है तो उस पानी में से गिल्स ऑक्सीजन एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो इस प्रकार से इनका एक श्वसन क्रिया चलती है। अब हम लोग इस स्थलीय जीवों में देखते हैं कि गैसों का आदान प्रदान कैसे होता है। तो स्थल में हमारे देखिए कितने टाइप के जीव जंतु हमारे हमें जमीन पर मिलते हैं और अभी हमने देखा हर जीव जंतु का अपना एक पर्टिकुलर ऑर्गन है जिसकी हेल्प से उनका गैस एक्सचेंज का प्रोसेस चलता है। अब हम लोग अब हम लोग स्थलीय जीव की तरफ और समझने की कोशिश करते हैं। जो स्थलीय जीव है उनमें श्वसन के लिए क्या होता है, जैसे पानी का हमने देखा पानी में ऑक्सीजन मिली हुई है, लेकिन यहाँ पे वायुमंडल में जो हवा है उसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट है। और जो हमारे जितने भी डिफरेंट ऑर्गेनिज्म जो अर्थ पर प्रेजेंट है उनमें अलग-अलग अंग हैं जो वो हवा को अंदर ले रहे हैं और उस हवा में से जो उनके स्पेसिफाइड रेस्पिरेटरी ऑर्गन है वो ऑर्गन उस हवा में से ऑक्सीजन ले लेते हैं। तो देखिए एक कितना सिमिलर है, वहां पे हमें हवा में हवा ले रहे हैं अंदर, उसमें से ऑक्सीजन हम ये जो इस लैंड के ऑर्गेनिज्म है वो ले रहे हैं, पानी में वो ऑक्सीजन पानी में घुली हुई है तो वो पूरा पानी अंदर ले रहे हैं, उसमें से ऑक्सीजन ले रहे हैं। सिंपल ये एक कॉन्सेप्ट है। लेकिन यहाँ पे जो हम एक चीज देख रहे हैं कि ये जो हमारे विभिन्न अंग है इनमें क्या है, रचना समान होती है जो उस सतही क्षेत्रफल को बढ़ाती है जो ऑक्सीजन बाहुल्य वायुमंडल के संपर्क में रहता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ जो हमारा रेस्पिरेटरी ऑर्गन है जो एक ऑक्सीजन को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सकता है, वो एक कॉमन कैरेक्टरिस्टिक है, चाहे उनका कोई भी ऑर्गन हो। जैसे अभी हमने अलग-अलग पढ़ा, ट्रैकिया का पढ़ा, अलग-अलग पढ़ा, लंग्स का पढ़ा, तो सबका वो जो ऑर्गन है उसमें अंदर ऐसा सिस्टम होता है कि उसका सरफेस एरिया इंक्रीज हो जाता है। ये कह रहे हैं ना सतही क्षेत्रफल को बढ़ाती है कि वो, क्योंकि हमारे छोटे-छोटे ऑर्गन है लेकिन उसके अंदर ऐसे कुछ सिस्टम है, जैसे आपने जब डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ा था तो मैंने आपको दिखाया था स्मॉल इंटेस्टाइन में विलाइज होते हैं जिससे सरफेस एरिया बढ़ता है और फूड एब्जॉर्ब होता है। ऐसी अब ऑक्सीजन एब्जॉर्ब करनी है तो हमारे जो जैसे लंग्स है या ट्रैकिया है, वो भी ऐसे बने होते हैं, उसके अंदर भी ऐसा फैला हुआ सिस्टम रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन एब्जॉर्ब हो सके और वो अपने अंदर ले सके। जैसे जो प्राणी है वो अपनी जो एक उसकी शरीर की जो क्रियाएं हैं वो आराम से करता चलता जाए। अब ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का जो विनिमय है क्या होता है, इस सतह के आर पार होता है। तो इसलिए क्या होता है, ये जो सतह होती है ये बहुत पतली और मुलायम होती है। और ए, उसमें एक और चीज जो इम्पोर्टेंट है कि ये जो हमारा जो भी रेस्पिरेटरी ऑर्गन है वो खुद भी बहुत एक सॉफ्ट ऑर्गन, मस्कुलर ऑर्गन होता है। तो उस वो उसमें कोई चोट ना लगे, वो कहीं से वो नहीं, कोई उसको नुकसान नहीं हो, तो उसकी सतह की रक्षा के लिए क्या होता है, ऐसा सिस्टम बना होता है कि कोई एक बाहर की किसी चीज से वो प्रोटेक्टेड रहे। तो जैसे अगर ह्यूमन बीइंग का देखें तो एक क्रेनियम है, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये क्रेनियम है, इसके अंदर हमारा क्या है, ये लंग्स प्रोटेक्टेड रहते हैं। और ये मेन जो लंग्स हैं वो सॉफ्ट रहती है, जैसे गैसों का आदान प्रदान आसानी से हो सके। और इसके अतिरिक्त जहां ऑक्सीजन अवशोषित होती है उस क्षेत्र में वायु अंदर और बाहर आने के लिए क्रियाविधि होती है, मींस पूरा एक स्ट्रक्चर बना होता है। तो जैसे हमने डाइजेस्टिव सिस्टम देखा कि कैसे मुंह से पेट तक ले जाने के लिए ईसोफेगस है, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में कैसे डिफरेंट ऑर्गन से जूसेस आ रहे हैं, वो मिक्स हो रहे हैं। तो ये जो सारी ऐसे अभिक्रिया चल रही है, ऐसी हमारी श्वसन की भी अभिक्रिया चलती है। और के इसका ह्यूमन बीइंग का हम लोग नेक्स्ट सेशन में और डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो तो आज हमने क्या पढ़ा? आज हमने देखा कैसे पादप का अपना एक श्वसन क्रिया का प्रोसेस चल रहा है और जो जीव जंतु हैं उनमें भी स्पेशलाइज्ड ऑर्गन्स हैं जो ऑक्सीजन को अंदर लेते हैं और अपनी श्वसन की क्रिया को चलाते हैं। अगले सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे कैसे मनुष्य में, हम लोगों में श्वसन की क्रिया होती है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। बाय।